हेलो एवरीवन, एक नई वीडियो में आप लोगों का मोस्ट वेलकम. तो एक नए केस के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। यह है पेशेंट की उंगली जो किसी काम को करने में वो कट गई थी। कटने के बाद उन्होंने कहीं पास के डॉक्टर को दिखाया, जहां पर उसके स्टिचेस लगे, टाके लगाए गए और टाके लगाने में कहीं ना कहीं गलती की गई, जिसकी वजह से ये प्रॉपर सेट नहीं हो पाया। तो जो बीच में वो दरार देख रहे हैं, वहाँ पर सारे गैप हैं जहाँ ये स्किन आपस में जुड़ नहीं पाई। तो टाके लगाने में कहीं ना कहीं गलती हुई है, या टाके के जो मटेरियल थे, सूचर थे, उनका सिलेक्शन उसमें गलती हुई, जिसकी वजह से ये पूरी आधी उंगली आगे जो टिप है, छोटा पोर्शन, वो ऐसा लग रहा है कि उसको बस रख के चिपकाने की कोशिश की गई है। तो यहाँ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गलती हुई है और फिर इस चीज़ को हम लोगों ने सही किया। लेकिन हाँ, एक गलती आपको बता दें कहाँ लोग करते हैं स्टिचेस के लिए, खास करके ये गांव में या कस्बों में इस तरीके की गलतियाँ करते हैं लोग, और स्पेशली वो झोला छाप डॉक्टर होते हैं जो क्लिनिक या छोटा मोटा सेटअप चलाते रहते हैं। देखिए, वो जो धागे यूज़ करते हैं वो ये होते हैं, कॉटन, सिल्क या नायलॉन में कोई एक रखते हैं वो, और इसका इस्तेमाल करते हैं ओवरऑल स्टिचेस लगाने के लिए, क्योंकि इसमें कॉस्ट बहुत ज़्यादा नहीं लगनी। और इसके लिए निडल इस्तेमाल करते हैं, तो इस निडल में उस धागे को डालते हैं तो वहाँ पर धागे की दो लेयर बन जाती है, तो दो धागे एक साथ स्टिच करते हैं, तो उससे जो स्किन पर चीज़ें की जाएंगी तो वुंड अच्छी तरीके से हील नहीं होगा। तो यहाँ ये गलती हुई है। तो स्किन का जो ब्लैक पोर्शन था उसको हटाया मैंने और उसके बाद इसकी ड्रेसिंग हुई। ये चौथे दिन की वीडियो है और प्रॉपर तरीके से उनकी हीलिंग हुई, कुछ क्रीम लगे और इसमें कोकोनट ऑयल का भी बाद में इस्तेमाल किया गया, क्योंकि वो स्किन बहुत बुरी तरीके से हार्ड हो चुकी थी। मुझे नहीं लग रहा था कि ये वापस से ठीक हो, और लेकिन बाद में कुछ क्रीम और ख़ासकर कोकोनट ऑयल लास्ट में एप्लीकेशन के तौर पर दिया गया था, तो वो बेहतर कर पाया इसे। अब इस काम से सीख क्या मिलती है? सीख ये मिलती है कि सूचर की चीज़ें आपको पढ़नी बहुत ज़रूरी है, उसकी नॉलेज होनी चाहिए ताकि उस तरीके से काम किया जा सके। तो सबसे पहला पढ़ना है आपको टाइप्स, कि वो कौन से टाइप होते हैं। तो टाइप इसके यानी एब्जॉर्ब होने वाले हैं या नॉन एब्जॉर्बेबल हैं। अगर नॉर्मली गांव की लैंग्वेज में कहा जाए तो कौन से सूचर काटने वाले हैं, यानी कौन सा टाका कटेगा, कौन सा टाका गलने वाला है, तो वो आपको पता होना चाहिए। देन उसके टाइप्स के साथ साथ उसके नेम कि कौन से क्या नाम होते हैं, वाइक्रिल कौन से हैं, कैटगट क्या है, सिल्क क्या है, नायलॉन क्या है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और साथ में उनके मटेरियल वो किस चीज़ से बने होते हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको जानना है।
देन उसके बाद तीसरे नंबर पे आती है साइज़, कि उनके नंबर्स कौन-कौन से आते हैं। थ्री ज़ीरो क्या है, टू ज़ीरो क्या है, ज़ीरो वन क्या है या वन ज़ीरो क्या है, वन क्या होता है, दो नंबर, तीन, ऐसे साइज़ किस में बढ़ेगा किस में कम होगा, ये आपको पढ़ना ज़रूरी है। और साथ में साइट कि किस जगह पे कौन से सूचर का इस्तेमाल किया जाता है। अगर स्किन पे लगाना है तो कौन से सूचर लगाने हैं, कोई इंटरनल सूचर, कोई ऐसी सर्जरी हो रही है जो अंदर लगाने, उसमें कौन से सूचर इस्तेमाल होते हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही वास्ट टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है, तीन चार दिन में पाँच दिन में क्लियर कर सकते हैं बहुत अच्छे से अगर पढ़ना हो। हर सर्जरी में कौन से सूचर, कितने नंबर के सूचर होते हैं, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं अलग-अलग टॉपिक बनाकर कि अगर गाल ब्लैडर की सर्जरी है कौन से सूचर इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, कोई और सर्जरी है अनदर, उसमें कौन से इस्तेमाल होते हैं। स्किन पे, फेस पे अगर कोई इंजरी हो गई, एक्सीडेंट हो गया तो वहाँ स्टिचेस करने तो कौन से सूचर इस्तेमाल करने हैं। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। क्यों, इसकी एक वजह बता दें आपको। अगर दस बारह साल की लड़कियां या लड़के आपके यहाँ आ रहे हैं, अगर उनके चेहरे पर चोट लग गई है तो अगर आप उनको प्रॉपर तरीके से नॉलेज के साथ स्टिच नहीं करेंगे तो आगे उनकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम होगी, चाहे वो शादी ब्याह को लेके होगी या किसी और चीज़ों के लिए। तो जो एक्सटर्नल चीज़ें बाहर दिखने वाली जगह है उन पर स्टिचेस बहुत अच्छे तरीके से लगाई जानी चाहिए ताकि वो पता भी ना चले, यानी कॉस्मेटिक सर्जरी टाइप की। तो ऐसा जबकि गांव के इलाकों में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, लोग ध्यान नहीं देते, लेकिन बाद में चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो इस टॉपिक से एक चीज़ तो ज़रूर सीखने को मिली कि सूचर की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। आपको कब कहाँ कौन सा इस्तेमाल करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग ज़रूर पढ़ें और सीखें, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।